राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मोरबी में घटनास्थल पहुंचकर हादसे की जानकारी ली। उन्होंने कहा कि एसआईटी हादसे की निष्पक्ष जांच नहीं कर सकती है, जो हाई पावर समिति बनाई गई है उसकी जांच नहीं। अशोक गहलोत की मांग है कि हाईकोर्ट के न्यायाधीश की अध्यक्षता में हादसे की जांच करानी चाहिए और एक विशेषज्ञों की समिति बननी चाहिए। उन्होंने बात की मेरी सहयोगी गोपी घांगर से।
जो जो रही है, फायर ब्रिगेड वाले आपको कह रहे हैं कि एनओसी नहीं लिया गया, और जो सर्टिफिकेट होते हैं कि इसकी क्या स्ट्रेंथ है वो नहीं लिया गया। तो जो कमी रही है वो हकीकत में सामने तब आएगी तब निष्पक्ष जांच होगी। निष्पक्ष जांच जो कल एसआईटी बनाई, मैंने सुना है, कमेटी बनाई ऑफिसर्स की, वो जांच नहीं कर सकती। विश्वास पब्लिक का उनके ऊपर नहीं रहेगा।
अशोक गहलोत कह रहे हैं कि न्यायिक जांच होनी चाहिए, लेकिन कांग्रेस पार्टी के ही नेता राहुल गांधी का कहना है कि हादसे का राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए।
I don't want to politicize this incident. People have died here. It is disrespectful for them to politicize this incident, so I'm not going to do it.
दूसरी तरफ Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मोरबी हादसे पर दुख जताया है। नीतीश कुमार ने कहा कि इतना बड़ा हादसा अब तक हुआ ही नहीं है, पड़ताल होनी चाहिए।
आखिरकार जब कोई इस तरह से ब्रिज बन रहा है तो जरूर देखना चाहिए इन सब चीजों को। कभी ऐसा घटना हुआ तो बड़ा दुखद है। हाँ। हैं? हाँ, वही तो हमको तो जो मिली थी खबर तो उसमें तो 132 था लिखा हुआ, अभी आप लोग 150 बोल रहे हैं, इसका मतलब है कि रोज बढ़ता जा रहा है। बहुत दुखद है। वो ऐसी इतनी ऐसी तो घटना तो शायद ही कहीं हुआ, इतना ज्यादा डेथ का हुआ।
मोरबी हादसे पर चल रही सियासत में तृणमूल कांग्रेस भी कूद पड़ी है। बंगाल चुनाव के दौरान पुल गिरने को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुराना बयान टीएमसी ने याद दिलाया। टीएमसी के सांसद शांतनु सेन ने aaj tak से खास बातचीत में बीजेपी से क्या कहा, आप खुद सुनिए।
हम याद दिलाना चाहते हैं 2016 में मोदी जी बोले थे कि यह भगवान का निदान है, जिस सरकार का टाइम में ब्रिज गिर गया और सरकार भी गिर जाएगा। ममता बनर्जी का ऊपर भगवान का आशीर्वाद इतना ज्यादा है, वो बीजेपी का नरेंद्र मोदी का वो निदान बंगाल का आदमी माना नहीं है। लेकिन इस बार लग रहा है कि ये भी एक्ट ऑफ गॉड ही है, एक्ट ऑफ फ्रॉड ही है और इसका निदान गुजरात का जनता जनार्दन दे देंगे। जिस जिस सरकार का अमल में ब्रिज गिर गया, आने वाला चुनाव में सरकार भी गिर जाएगा।
यानी आप कह रहे हैं कि ये भी एक इशारा है कि सरकार वहां पर इस बार बीजेपी की सरकार नहीं बन पाएगी वहां पर।
हंड्रेड परसेंट और हमको ये भी डर है कि इसका इन्वेस्टिगेशन प्रॉपरली नहीं हो पाएगा, इसका एक्चुअल फैक्ट भी सामने नहीं आएगा, असलियत में कितना आदमी का मौत हुआ वो भी सामने नहीं आ पाएगा, क्योंकि जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, कोई एक पार्टी इन्वेस्टिगेशन सीबीआई इन्वेस्टिगेशन मांगा है, लेकिन सीबीआई इन्वेस्टिगेशन तो गुजरात का रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल होता है। कोई उम्मीद कैसे कर सकता है कि सीबीआई इसको न्यूट्रली इन्वेस्टिगेट करेगा? कभी नहीं करेगा।